A very good morning experience, आज हम पढ़ेंगे 15 जुलाई 2014 के करेंट अफेर्स आज की फर्स न्यूस है दिट वर्ड यूथ स्किल्स दे कब सेलिब्रेट किया जाता है हर साल 15 जुलाई को पिशले साल यानि 2023 का थीम क्या रहा? स्किलिंग टीचर्स, ट्रेनर्स एंड यूथ फर अ ट्रांस्फॉर्मेटि फ्यूचर अचारी जो वर्ड यूथ स्किल्स टे है 15 जुलाई को सेलिब्रेट किया जाता है लेकिन क्यों? क्या एम है इस टे को सेलिब्रेट करने का? वही चीज़ है स्किल्स होंगे, नॉलेज होगे, कुछ आइडिया होगा है ना? सेकिंड पॉइंट अगर हम देखें तो NBDA, News Broadcasters and Digital Association के President कौन बने है? रज़त शर्मा, आपकी अदालत देखी होगी, है ना? तो इंस्टेग्राम पे पे रील्स चलती हैं कि जिन्होंने नहीं देखा होगा, इंस्टेग्राम पे रील्स के थूरू तो देखी लिया होगा, है ना? तो रज़त शर्मा जो कि वेटरन टीवी जर्नलिस्ट है, वो प्रेजडेंट अपॉइंट किये गए है, NBDA के. अब क्या है News Broadcasters and Digital Association? एक Private Level की Association है, जिसमें बहुत सारी जो Current News या जो TV Broadcasters है, उनके एक Organization है, अपनी बनी वी, जिसके Formation 2007 में हुई थी, है ना? आगे चलें, थर्ड पॉइंट हम अपना देखें, तो UAE, United Arab Emirates, ने क्या किया है, एक स्ट्रेट है वहाँ पे, जिसका नाम Indian Origin Doctor के नाम पे रखा है, ये स्ट्रेट कहां पे है, UAE, United Arab Emirates, कहां पे लोकेटेड है, येमिन, ओमान, साओधी अरिबिया, मैंने आपको बताया था पिछले वाली, जो हमने 14 जुलाई की करेंट अफेर्स पड़े थे, वहाँ पे थोड़ा मैप के थूँख हलका सा समझाया था, कि जोग्राफिकली कहां पे लोकेटेड है, है न, तो UAE की केपिटल है, अबूधाबी, वहाँ पे गली है, स्ट्रेट है, जिसका नाम Indian Origin Doctor के न जिसमें History, Policy, Geography, Economics, Current Affairs, Art and Culture and Biology, ये सारी PDF आपको मिल जाएंगी, पर चेस लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, तो चलिए, अब सीदे चलते हैं, अपने second page की और, आज का fourth point है, पहले ऐसे Indian Prime Minister, जो आस्ट्रिया गई है पिछले 41 सालों के पात, वो बने है हमारे Prime Minister Narendra Modi ji, अब अगर हम बात करें, इंदिरा गांधी, पहली ऐसी Indian PM थी, जो 41 साल में तब सबसे ही लास्ट आप बोले हैं, फर्स इंडियन PM टो विजट आस्ट्रिया फॉर दर लास्ट ताइम, अच्छा, ये ना यहां पर गडबड हो गई है, ये थी हमारी Indian PM, जिन्होंने आस्ट्रिया में विजट किया था, सबसे रिसेंटली 1983 में, और 1983 के बाद कोई भी नहीं गया, इंडिया की तरफ से है ना, जिसने लीड किया हो आस्ट्रिया में जाके, या कोई मीटिंग है लेकिन हमारे PM, मोदी जी, लास्ट 41 एर्स का रिकॉर्ड तोड के अब आस्ट्रि पढ़ने बैठते हैं, सामने इंडिया का मैप, वर्ड का मैप लगा होना चाहिए, तक कि आप बार-बार वहां पे देख सको कि कौन से चीज कहां पे है, है ना, फिफ्ट पॉइंट हमारा आता है, जो फाइनेंस मिनिस्टर है, राजिस्तान की, यह मैंने शॉर्ट में अलग-अलग सेक्टर में लगाया चाहेगा, आगे चले, सिक्स पॉइंट अपना देखें, तो एक रिपोर्ट आई है, उनटे नेशन की, रिपोर्ट किसकी है, यूएन वर्ड पॉपॉपलेशन प्रॉस्पेक्ट्स रिपोर्ट, इस रिपोर्ट के हिसाब से, इंडिया की पॉपलेशन श्रिंग करना स्टार्ट कर देगी अगले 38 सालों में, अभी देखिए, इंडिया जो है, most populous country है in the world, है न, चायना वेरा सबको पीछे छोटी है, लेकिन अगले 38 सालों के बाद, इंडिया की पॉपलेशन काफी हद तक श्रिंग होना शुरू हो जाएगी, ठी यह जो श्रिंग होना है, 2012 जैन जुलाई के आसपास, डिकलाइन होना स्टार्ट हो जाएगा, अब देखिए, फिक्स नहीं है कि सच में ऐसा होगा, लेकिन एक एस्टेमेट लगाया जाता है, बहुत सारा डेटा को अनलाइस करके, ठीक है, तो यह एक एस्टेमेट है, यह पकका पका ठतिस सालों के बाद होगा, बट कुछ फरेक, कुछ डिकलाइन आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है ना, आके चलें सेवन पॉइंट अपना देखिए, so 10% रिजरवेशन अब से दी जाएगी, जो अगनिवीर्स होंगे, अगनिवीर्स कीम हमने पड़ी थी पांस साल के लिए जॉब उसके बाद रिटायमेंट मिलेगी, कैश मिलेगा, जो भी है, तो अब 10% रिजरवेशन दी जाएगी, जो फॉर्मर अगनिवीर्स हैं, उन्हें तीन सेंट्रल सेक्योरिटी फोर्स में, मतलब जो रिटायर हो गए, उसके बाद तीन जो सेंट्रल स इसेंट्रल सेक्योरिटी फोर्सेज हैं, वहाँ पे उनको रिजरवेशन दी जाएगी, 10%, कौन-कौन सी हैं वो फोर्सेज, आर्पी फोलो, रेल्वेट प्रोटेक्शन फोर्स, बॉर्डर सेक्योरिटी फोर्स, एड़ सी आई-सफ, ठीक है, तीन हो आपने याद रखना है, बाकि 7 हैंगे, टोटल, उनके बार में मैंने स्टैटिक जिके में पढ़ाया है, बहुत ज़गा अच्छे से, सेंट्रल इंडॉस्ट्रिल सेक्योरिटी फोर्स है ना, चलिया, इसी के साथ हमारा सेक्ट पेस भी हो गया, कम्प्लीट, अगें वीडियो पसंद आ रही हो, ला अच्छे से, लाज का 8 पॉइंट है, जिसने ये डिसाइट किया है, कि वो बैन लगा देंगे, जो एनरजी ड्रिंक्स मिलती है, जिसमें कैफेन कंटेंट बहुत साथा होता है, तो ऐसी एनरजी ड्रिंक्स की सेल पे बैन लगा देंगे, स्कूल्स के रेडियस के 500 मीटर्स क एरिया में, तो किसने ये चीज डिक्लेर की है, डिसाइट की है, अनॉंस की है, महराश्टा गवर्मेंट में, एम क्या है, ताकि बच्चों की हेल्थ को थोड़ा सेफ़कार्ड किया जा सके, कैफेन इंटेक लेके, तो डेफिनेटली एनरजी आती है, अगर आप कैफेन से इंटर के रेडियस में, स्कूल्स के, ऐसे एनरजी ड्रिंक्स, जिन में हाई कैफेन कंटेंट होता है, उनकी सेल पे बैन लगा दिया चाहेगा, ठीक है, नाइन पॉइंट हम अपना देखें, गुल्बेकियन प्राइस, तो हजाचोबिस, हुमैनिटी के लिए किसे दिया ग काम है, कोलोस्ट गुल्बेकियन फांडेशन, और ये एनुली हर साल दिया जाता है, उन इंडिविजल्स को जो ग्लोबल लेवल में, फूड सेक्यारिटी के लिए, क्लाइमेट रिजिलियन्स के लिए, एकोसिस्टम प्रोटेक्शन के लिए कुछ अच्छा काम करते है, ठी महिलाओं को उनके हस्बिन के तरफ से मंथली जो पैसा दिया जाता है, उसके अलावा एक हम सब अमाउंट एक बड़ा अमाउंट दिया जाता है, तो बस वह ये चल भी रहना है, आशकल कि हाँ डिवोर्स ले रहे है, एक वहार्दी पांडेवाला देखा था फिर बाद में हमारा एक सिस्टम है, है ना, अपेक्स लेवल का ये कोट है, इसे उपर आप कहीं नहीं जा सकते, तो अंडर सेक्शन 125 था, CRPC का, है ना, तो अब इस जिसको रिप्लेस किसने किया है, जो भारती नागरिक सुरक्षा सम्हीता है, 2023, इसने रिप्लेस किया CRPC को, एक जुलाई है आप, इसे के साथ दिखे हमारे आज की करेंट अफेर्स हो गई, कमप्लेट वीडियो पसंद आए, तो लाइक जरूर कीजेगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बैल आइकन को प्रेस करें, so that मैं जैसे ही कोई वीडियो अपलोड करूं, सबसे पहले आपके पास पहुँचे, प्लिस जो भी आपके फ्रेंड्स हैं, जो भी गवर्मेंट एक्जाम के लिए प्रिपेर कर रहें, उनके साथ भी मैं चैनल का लिंक जरूर शेयर करें, so that in hand return notes का उन्हें भी कुछ फाइदा हो सके, तो चलिए फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही, अब हम मिलेंगे नेक्स वीडियो में, so that's it and see you soon!